नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे बेसिकली JIO FINANCE SERVICE जो है अभी जिस हिसाब से करंट अगर इसका रेट देखेंगे तो तीन सौ तिरसठ रुपये के मार्केट प्राइस पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। आज के दिन की बात करें तो दो परसेंट के यहाँ पे अप मोमेंटम देखने को मिल रहा है। दोस्तों अगर हम बात करें JIO FINANCE SERVICE की तो आज से वन मंथ अगर आप पहले देखोगे चार्ट पे जाके तो मार्केट जो प्राइस चल रही थी उस समय, तो समय अराउंड दो सौ पैंतालीस, दो सौ पचास के अराउंड यहाँ पे आपको प्राइस देखने को मिल रही होगी। तो एकाएक ऐसा क्या हो गया जो कि अभी मार्केट देखते हो सौ पॉइंट ऊपर यहाँ पे रैली दे चुका है। मार्केट में एक अच्छी बुल यहाँ पे जो है कंडीशन काफ़ी अच्छी यहाँ पे देखने को मिल रही है। यानी कि बड़े-बड़े इन्वेस्टर जो है F I I, D I I जो है हैवी पोजीशन में अपना यहाँ जो है स्टॉक को खरीद रहे हैं। तो ऐसी क्या अपॉर्चुनिटी यहाँ पे दिख रही है वो सारा चीज़ समझेंगे। और दोस्तों मैं चार्ट पे ले जाके बिल्कुल बेसिक शब्दों में आप लोग को समझाऊंगा कि यहाँ पे देखिए मैंने भी इसमें जो है क्या प्रोस्पेक्ट मेरा है, मैंने क्या इसमें प्लान कर रखा है आगे के लिए। जो लोग भी इसको लॉन्ग टर्म के लिए बाय करना चाहते हैं उनके लिए तो ब्रह्मास्त्र ये स्टॉक होने वाला है, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ आप लोग को। और सबसे पहले तो यहाँ पे थोड़ा सा नज़र डालिए आप लोग, ये स्टॉक जो है ऑलमोस्ट ढाई करोड़, ढाई लाख करोड़ की यहाँ पे मार्केट कैप लेके बैठ चुका है दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले तो ये चीज़ देखिए, और इतने बड़े अगर मार्केट कैप को लेकर कोई बैठा है मार्केट में, ठीक है, तो और उसका प्राइस देखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम है। जी हाँ दोस्तों, अभी जिस हिसाब से मार्केट ट्रेड कर रहा है बहुत ही कम लेवल पे अभी मिल रहा है। आपको लग रहा होगा अगर कंपेयर करोगे पिछले महीने से तो आपको लगेगा अभी महंगा मिल रहा है, बट दोस्तों यहाँ पे महंगा कुछ नहीं है, आपको लग रहा है बस, that's why आपको ऐसा लग रहा है, जिस वजह से यहाँ पे आपको अभी आप खरीदने से संकोच आ रहे हो, ठीक है ना, कि खरीदे या नहीं खरीदे क्योंकि महंगा है। बट जिस स्टॉक्स में पोटेंशियल होता है ना वो रुकता नहीं है, बात को समझिएगा। आज से अगर बात करें दोस्तों दस साल ग्यारह साल पहले के बैक जाएँ तो दो हज़ार तेरह के अप्रॉक्स में जो है, है ना, बजाज फाइनेंस जो है, है ना, बजाज फाइनेंस अगर देखेंगे तो सात सौ के लेवल पे ट्रेड कर रहा था। कितने पे ट्रेड कर रहा था? सात सौ के रुपए पे ट्रेड कर रहा था। आज देखेंगे तो सात हज़ार प्लस चला चुका है, ठीक है, जा चुका है कितना पे, पचहत्तर सौ सात हज़ार के समथिंग होगा आई थिंक, है ना, उतने के आसपास होगा। तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो, ठीक है, तो ये स्टॉक्स में कितना पोटेंशियल हो सकता है। और यहाँ पे जब बात आ जाए जियो की तो इसका कोई तोड़ ही नहीं है दोस्तों, है ना, आप लोग को पता है जहाँ पे जियो लग जाए तो वो उसका कोई तोड़ ही नहीं है। तो अभी अच्छी अपॉर्चुनिटी मेरे को दिखी, that's why सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। अब मैं आपको चार्ट पे लेके चलता हूं और इसका चार्ट क्या कह रहा है लॉन्ग टर्म के लिए, चलिए वो भी चीज़ समझ लेते हैं। चलिए दोस्तों अभी हम लोग चलते हैं चार्ट पे।
तो दोस्तों ये देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं JIO FINANCE SERVICE के चार्ट पे। यहाँ पे देख सकते हो फोर आवर के टाइम फ्रेम पे हमने यहाँ पे ओपन कर रखा ग्राफ। अब सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ जो मैंने आपको जस्ट कहा कि फरवरी के मंथ में अगर देखें, ठीक है, तो वन मंथ पहले की अगर बात कर ले तो मार्केट कहाँ पे ट्रेड कर रहा था। तो बेसिकली मैं आपको यही चीज़ दिखाना चाहता हूँ कि मार्केट में जो है आपको मार्केट बताएगा नहीं कि मैं यहाँ से अब जो ऊपर जा रहा हूँ। मार्केट को, मार्केट का जो नेचर है, मार्केट में अगर उस स्टॉक की अगर कैपेसिटी है, दमदार है, तो वो आपको बताएगा नहीं, आपसे पूछेगा नहीं कि मैं जाऊँ या नहीं जाऊँ, वो बिना पूछे आपसे जो है चला जाएगा। बट वहाँ पे आपको जो है यहाँ पे ध्यान देना होगा कि जो है मार्केट में ये मार्केट जो है ये पॉसिबिलिटीज़ रखता है कि नहीं, ये इस स्टॉक्स में दम है या नहीं, वो आपको फाइंड करना पड़ेगा। तो अभी मैं आपको जस्ट दिखा रहा हूँ, देखिए वन सेकेंड, मैं यहाँ पे इसको ये ले आता हूँ, ठीक है। अब देखेंगे दोस्तों यहाँ पे कर्सर को देखिएगा, मैं जो कर्सर दिखा रहा हूँ आपको, देखिए कितने पे है ये, देखिए फरवरी दो फरवरी को देखेंगे तो मार्केट कितने पे ट्रेड कर रहा था, जैसे कि मैंने कहा आपको दो सौ पचास पे है ना, दो सौ उनचास पे इस तरह का मार्केट ट्रेड कर रहा था। और एकाएक देखेंगे तो फरवरी में ही एक अच्छी खासी यहाँ पे F I I D I जो बड़े इन्वेस्टर हैं यहाँ पे बाइंग किए, that's why यहाँ पे देख सकते हो बड़ा ग्रीन कैंडल यहाँ पे देखने को मिला। उसके बाद एक बिग रैली देखने को मिली। अब देखिए जैसे अभी मार्केट काफ़ी ऊपर जा चुका है, लोग अभी संकोच में है ले या ना ले। देखिए उस समय भी तो फरवरी के मंथ में भी तो लोगों को लगा होगा कि मार्केट इतना बड़ा रैली दे चुका है, अब यहाँ से मार्केट गिरेगा, और मार्केट करेक्ट भी हुआ, यहाँ पे देखोगे तो करेक्ट भी हुआ है। तो इससे क्या हमें सीखने को मिलता है दोस्तों, अगर हमको फंडामेंटल अगर किसी भी कंपनी का स्ट्रांग है, मेरे को उस पर ट्रस्ट है, तो मेरे को ये नहीं देखना चाहिए कि अभी उसमें करेक्शन हो रहा है। जैसे देखिए थोड़ा सा करेक्शन के लिए क्या मैं इसमें इन्वेस्ट नहीं करता, अगर मैं नहीं करता तो मैं इतना अच्छा रैली मिस करता कि नहीं, पहले ये आप बताइए। तो बहुत सारे लोगों को ये मिथ रहता है कि मार्केट अब यहाँ से ऊपर जा चुका है, अब यहाँ से गिरेगा, तो इस गिरेगा या उठेगा ये मार्केट में हंड्रेड परसेंट कोई नहीं बता सकता, बट पॉसिबिलिटीज़ और आपका जो नेचर है मार्केट को देखने का, आप किस डायरेक्शन में देखते हो कि मार्केट को लॉन्ग टर्म के पर्पज़ से देखते हो या फिर आप देखते हो कि मैं यहाँ पे आ रहा हूँ कल परसों में निकल जाऊँगा, तो उसके लिए सारा चीज़ अलग होता है। तो मैं यहाँ पे बेसिकली बात कर रहा हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग काफ़ी अच्छा स्टॉक है ये, तो मुझे काफ़ी अच्छा इसमें जो कॉन्फिडेंस आ रहा है। तो मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ, इसमें जो है एक अच्छे लेवल पे यहाँ पे दिखा देता हूँ। लेट से थोड़ा सा वीडियो लंबा ज़रूर होगा दोस्तों, बट वैल्यूबल होगा, आप लोग प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे भी एक अच्छा सा यहाँ पे क्या हमें देखने को मिला, अच्छा सा ब्रेकआउट यहाँ पे देखने को मिला। मार्केट के लिए रेजिस्टेंस लेवल था, रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके काफ़ी अच्छे लेवल पर मार्केट गया। अभी देखिए यहाँ पे शूटिंग स्टार बना रहा है, बट मेरे को इससे कुछ डर नहीं लग रहा है। बहुत सारे लोग यहाँ पर डर के निकल जाएंगे क्योंकि मार्केट में पैनिक सेलिंग आएगी, ऐसा उनको लगेगा। हो सकता है मार्केट में गिरावट आना तय है, मार्केट में ऊपर अगर जाता है, मार्केट में देखिए यहाँ पे गिरावट आया तो ऊपर गया ना। अब मार्केट का नेचर ही है पहले क्या करना, ऊपर पुल बैक जाना, फिर यहाँ पर रिटेस्ट लेना, फिर मार्केट ऐसे कभी नहीं जाता है। मार्केट जब भी ऐसे जाएगा फिर नीचे आएगा फिर ऐसे, तो इसी तरह मार्केट क्या है अप डायरेक्शन में जाती है। तो यहाँ से हो सकता है करेक्ट करके मार्केट इस लेवल पे आ जाए, ठीक है, इस सपोर्ट लेवल पे। अब इसका सपोर्ट लेवल कहलाएगा तीन सौ सैंतालीस। अब यहाँ से मार्केट सपोर्ट लेके यहाँ आएगी, तो यहाँ पर क्या जो देखिए जो असली प्लेयर होते हैं ना, यहाँ पे मार्केट में क्या करेंगे, एवरेज करेंगे, ठीक है। जहाँ जो भी यहाँ पे ले चुके हैं अब यहाँ पे उनको फिर से मौका मिलेगा खरीदने का। तो मैं आप लोग के साथ कहता हूँ, अगर आप लोग के साथ इस स्टॉक्स में भी आपको ट्रस्ट आ रहा है, अगर आप मिस कर चुके हो ये ट्रेड, तो यहाँ पे मार्केट को आने दीजिए, ठीक है। यहाँ पे आप जो है क्रिएट कीजिएगा पोजीशन, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पे एक रिस्क रिवॉर्ड आपको बैठेगा। और अगर आपके मन में ये है कि नहीं मेरे को लॉन्ग टर्म के लिए जाना है, और तो लॉन्ग टर्म के लिए कोई भी समय जो है परफेक्ट नहीं होता, जिस समय आपको मन करे उस समय आप बाय कर सकते हो, बट उसका ड्यूरेशन आपका लंबा होना चाहिए, लॉन्ग टर्म का चार साल पाँच साल ऐसा होना चाहिए, ठीक है। तो यही रहा आज का दोस्तों एनालिसिस। और ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपको जो है यहाँ पे क्या दिखा देता हूँ, वन मंथ में क्या मार्केट का यहाँ पे नेचर रहने वाला है, ये देख लीजिए किस तरह से आगे मोमेंटम देगा। इंपॉर्टेंट वही है, मैं आपको जस्ट अभी दिखा देता हूँ, और आपके लिए वो चीज़ जानना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है। देखिए मैं एक लंबे टाइम फ्रेम पे आपको एनालिसिस करके दिखा रहा हूँ, तो इस बात पे दोस्तों लाइक ज़रूर हो जाए, ठीक है। यहाँ से आपको काफ़ी क्लियर कट देखने को चीज़ें मिलेगी, है ना। ऐसा बहुत कम ही स्टॉक्स में मेरे को ट्रस्ट आता है जो कि यहाँ पे मेरे को देखने को मिल रहा है। इसको भी मैं इरेज ही कर देता हूँ जिससे आप लोगों को क्लियर व्यू मिल सके, है ना। अब मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पे रेक्टेंगल जोन क्रिएट करूँगा। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी शानदार मेरे को ये चीज़ लगता है, इस तरह का मेरे को बहुत कम ही स्टॉक्स में देखने को मिलता है, और जब भी मिलता है ना दोस्तों इस तरह का। और साथ में दोस्तों क्या देखेंगे, ये वन मंथ का चार्ट है, वन मंथ के चार्ट पे काफ़ी प्यारा सा यहाँ पे ब्रेकआउट दिया। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। मार्केट इस लेवल को काफ़ी रिजेक्शन ले रहा था यहाँ पे, और इस लेवल को जब ब्रेक किया और इतना बड़ा ग्रीन कैंडल के साथ, यानी कि श्योर शॉट यहाँ पे जो है F I I D I I बड़े इन्वेस्टर जो है यहाँ पे कूद पड़ चुके हैं ना। यहाँ पे क्या पता चल रहा है, बड़े इन्वेस्टर का यहाँ पे जो है इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा है, that's why यहाँ पे जो एक अच्छी रैली हम लोग इंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी भी कुछ लेट नहीं हुआ है, बट मैं ये ये भी नहीं कह रहा हूँ कि आप लोग यहाँ पे बाई कर लो, सेल कर लो, है ना। रिकमेंडेशन वाला वीडियो नहीं होने वाला है। आप लोग का जो इच्छा करे आप वो करें, बट अपना एनालिसिस ज़रूर करें, ठीक है। मेरा काम बस यही था कि मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया मेरा व्यू, और बाद बाकी आपका टोटली डिपेंड रहेगा आपका डिसीजन क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखे को, देखने को मिल सकता है आपको इस रेजिस्टेंस लेवल का यहाँ पे जो है मार्केट जो है ब्रेक करता हुआ दिख रहा है ना। तो ओवरऑल आप लोग क्या करने वाले हो नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा और नीचे जरूर कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं क्योंकि मैं सभी का कमेंट आज पढ़ने वाला हूँ।